Hello friends, welcome to EduACS, your education mentor. Friend, जैसा कि आप जानते हैं कि स्टेट वन बाय वन अपने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन प्रोसेस स्टार्ट कर रहे हैं और कर्नाटक के ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन थर्टीन ऑफ दिसंबर से स्टार्ट हो चुके थे and last date of registration seventeen of December थी। बट कर्नाटक ने आज ही अपनी ऑफिशियल वेबसाइट www.kea.kar.nic.in पर एक नोटिफिकेशन रिलीज़ किया है फॉर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन। सो आइए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड, ये जो नोटिफिकेशन आया है इसमें बताया गया है कि online application date and payment of the application fees date को एक्सटेंडेड कर दिया गया है। जो last time online application date थी वो सेवनटीन्थ ऑफ दिसंबर थी and payment of the application fees date eighteenth of December थी, बट अब इन दोनों डेट को इंक्रीज कर दिया गया है। अब जो ऑनलाइन एप्लीकेशन विंडो ओपन रहेगा वो twenty two of December up to five P M तक ओपन रहेगा एंड आप अपने पेमेंट के लिए भी five P M twenty two December five P M तक आपकी पेमेंट सबमिशन भी होता रहेगा। सो कैंडिडेट्स 22 दिसंबर तक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एंड फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म की। प्रीवियस वीडियो में काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे कि रजिस्ट्रेशन फॉर्म किस तरह से फिल करना है या जो नॉन कर्नाटक कैंडिडेट्स हैं उन्हें कोई अदर इन्फॉर्मेशन तो उसमें मेंशन नहीं करनी है या क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स की हमें नीड होगी। सो आइए फ्रेंड्स हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट हम जाते हैं कर्नाटक की वेबसाइट पे, ऑफिशियल वेबसाइट पे। हम यहाँ पे इसको कर लेते हैं इंग्लिश। यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए हमें online application, online application link provide किया गया है। हम ऑनलाइन एप्लीकेशन लिंक पे जाएंगे और जो कैंडिडेट्स पहले ही रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं उन्हें यहाँ पे अपनी आईडी मेंशन करनी है, पासवर्ड मेंशन करना है एंड जो ये कैप्चा यहाँ पे शो हो रहा है ये कैप्चा को यहाँ पे मेंशन कर देना है एंड then login. तो जो कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं उनका पोर्टल ओपन हो जाएगा एंड जो न्यू कैंडिडेट्स अप्लाई करेंगे वो वेबसाइट पे जाएंगे, ऑनलाइन एप्लीकेशन लिंक पे जाएंगे एंड यहाँ पे न्यू यूज़र, अगर आप कर्नाटक के स्टूडेंट हैं तो इसको येस कर देंगे, अदरवाइज़ आप किसी अदर स्टेट से हैं और कर्नाटक में प्राइवेट कॉलेज के लिए अप्लाई कर रहे हैं या एनआरआई स्टूडेंट हैं तो आप इसको यहाँ पे नो कर देंगे, यहाँ पे इंडियन फिल करेंगे एंड then यहाँ पे आपसे ये पूछेगा कि are you a student of Karnataka, तो आप नहीं हैं तो यहाँ पे नॉन कर्नाटक स्टूडेंट नो कर देंगे। एंड फ्रेंड जो ये फॉर्म है ये कुछ फेजेस में फिल हो रहा है, इसमें कुछ दिए, फेजेस दिए गए हैं। जैसे फर्स्ट है हमारा जर्नल, तो फर्स्ट हम यहाँ पे जो फ्रेंड्स आप लोगों ने नीट अटेम्प्ट किया होगा, आपको नीट का रोल नंबर मिला होगा, आप यहाँ पे अपना नीट रोल नंबर जो भी है उसे आप यहाँ पे मेंशन करेंगे तो आपकी कुछ डिटेल्स ऑटो फिल हो जाएंगी, like your name, father's name, mother's name, your gender. आपको यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ मेंशन करनी होगी, आपका नीट स्कोर ऑटो फिल हो जाएगा। एंड आपको यहाँ पे आपका वर्किंग मोबाइल नंबर, जो भी आपका मोबाइल नंबर वर्किंग है वो मोबाइल नंबर, आपको अपनी वैलिड ईमेल आईडी, अगर कोई नोटिफिकेशन आपको मेल आईडी के थ्रू पहुंचाया जाए तो वो आपकी मेल आईडी पे पहुंच जाए वो। एंड यहाँ पे फ्रेंड्स कुछ सीक्रेट क्वेश्चंस दिए गए हैं, जैसे what is your mother name, what is your vehicle number, what is your place of birth, what is your favourite colour and what is your favourite food. इनमें से किसी एक को भी आप कर सकते हैं एंड यहाँ पे आप उसका आंसर मेंशन कर सकते हैं एंड आप उस आंसर को याद रखिएगा। एंड नेक्स्ट इज कैप्चा। ये जो कैप्चा आपको यहाँ पे शो होगा वो कैप्चा आपको जिस अल्फ़ाबेट में शो हो रहा है लाइक स्मॉल या बिग, आपको उस अल्फ़ाबेट में यहाँ पे मेंशन कर देना है एंड देन रजिस्ट्रेशन आपको कर देना है। एक बार करने से पहले इसको रीचेक कर लीजिएगा सारी इन्फॉर्मेशन को। एंड देन रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन के बाद आपको एक आईडी एंड एक पासवर्ड यहाँ पे मिलेगा जिसकी आपको अपने पास फ़ोटो क्लिक करके रख लेनी है ताकि आप नेक्स्ट टाइम अगर लॉगिन करें तो आपके आईडी पासवर्ड के थ्रू हो जाए। एंड आफ्टर जनरल डिटेल्स आपको अकेडमिक डिटेल्स फिल करनी है। अकेडमिक डिटेल्स में अगर फ्रेंड आप कुछ क्वेश्चंस पूछेगा, क्विज क्वेश्चन होंगे, अगर आप कर्नाटक के स्टूडेंट हैं तो आपको येस करने हैं, अदरवाइज आप कर्नाटक के स्टूडेंट नहीं हैं, आपने वहाँ पे कोई क्वालिफिकेशन नहीं की है कर्नाटक से, तो वो आपको नो कर देने हैं। एंड देन आपको वो नेक्स्ट सेव करके नेक्स्ट पेज पे जाना है। सेव फ्रेंड इसलिए करना है क्योंकि इसमें टाइमिंग है, अगर आप उस टाइमिंग में नहीं कर पाएंगे फॉर्म पूरा फिल तो आपका जो पेज है वो लॉग आउट हो जाएगा। एंड देन आपको स्टार्टिंग से आईडी पासवर्ड डाल के स्टार्ट करना होगा। अगर आपका सेव होगा तो आप अपनी आईडी पासवर्ड वहाँ मेंशन करेंगे एंड जो आपका सेव होगा वो आपको उसके आगे का आपको प्रोसेस स्टार्ट करना होगा। And after academic details reservation detail आपको मेंशन करनी है। रिजर्वेशन डिटेल में आपको category, what's your category like S C, S T, general या जो भी कैटेगरी है। And what's your parents annual income, आपके पेरेंट्स की जो भी एनुअल इनकम होगी वो मेंशन करनी है। एंड नीट अटेंड का एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, उसमें येस वो क्विज क्वेश्चन होगा, येस या नो में रिप्लाई देना होगा। तो जो कर्नाटक के कैंडिडेट है अगर उन्होंने एक से ज़्यादा बार नीट अटैम्प्ट किया है तो वहाँ पे वो येस कर सकते हैं, अदरवाइज आप उसे नो करके भी आगे सेव करके नेक्स्ट पेज पे जा सकते हैं। आफ्टर रिजर्वेशन आपसे वो स्टडी डिटेल्स मांगेगा। स्टडी डिटेल्स में आपको फ्रेंड फर्स्ट से लेके ट्वेल्थ क्लास तक की मार्कशीट डिटेल्स आपको मेंशन करनी होंगी। आपके अभी एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं हो रहे हैं बट आपको उसमें डिटेल्स मेंशन करनी है। उसमें आपको आपका स्कूल नेम, लाइक आपने फर्स्ट क्लास किस स्कूल से की थी, सेकंड किस स्कूल से की थी, थर्ड किस स्कूल से, ट्वेल्थ तक आपको आपका स्कूल नेम एंड आपने फर्स्ट क्लास कब से कब तक की थी, फ्रॉम टू फ्रॉम टू कब से कब तक की थी, आपको वो ईयर मेंशन करना है। एंड ऐसे या first second first to twelfth सारी क्लासेस के मेंशन करते हुए चले जाएंगे एंड उसे सेव कर देंगे, नेक्स्ट पेज कर देंगे। आपका फिर नेक्स्ट आएगा फ़ोटो, जहाँ पे आपको अपने कुछ डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं जिसमें अभी सिर्फ कैंडिडेट का फ़ोटो, कैंडिडेट के सिग्नेचर एंड कैंडिडेट्स के जो पेरेंट्स हैं उनके सिग्नेचर 40 के बी के अंदर आपको जेपीजी फाइल में उसको सेंड करना है। 40 के बी से ज़्यादा फाइल वो आपका नहीं लेगा, आप उसको वहाँ पे सेव कर देंगे, अपलोड कर देंगे, देन वो आपको शो होने लग जाएगा। एंड आफ्टर फोटो या मीन डॉक्यूमेंट अपलोड के लास्ट आएगा आपका डेक्लेरेशन। डेक्लेरेशन में एक स्मॉल नोट होगा जिसमें आपको यही बताया गया होगा कि जो भी आपने इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करी है वो आपने अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह या जो भी एक फाइनल छोटा सा नोट होगा आप उस पर टिक करेंगे। लेकिन फ्रेंड टिक करने से पहले आप अपनी सारी डिटेल्स को एक बार रीचेक कर लीजिएगा अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट से, एंड आफ्टर रीचेक आप उसको टिक करेंगे, देन आपका वो नेक्स्ट पेज पे आप जाएंगे। लास्ट होगा आपका पेमेंट। पेमेंट फ्रेंड सभी कैटेगरीज की पेमेंट जैसा कि आप जानते हैं अलग है। एससी जो कैटेगरी है, एससी हो गया, एसटी हो गया, उसकी जो पेमेंट है वो फाइव हंड्रेड रुपीज़ है। एंड जो जनरल two A, two B, three A, three B, इनके थाउजेंड रुपीज़ रजिस्ट्रेशन चार्जेस हैं। एंड जो एन आर आई कोटे से जा रहे हैं उनके two thousand rupees charges of registration होंगे। सो फ्रेंड्स आपको ये ऐसे ही करना है। एंड आपकी जब एप्ली पेमेंट हो जाएगी, आपकी एप्लीकेशन कंप्लीट हो जाएगी, आपको प्रिंट अपने पास सेव करके रखना है, क्योंकि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के जब आपका होगा तब आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे वो एप्लीकेशन का प्रीव्यू आपको वहाँ पे सबमिट करना होगा। सो फ्रेंड इस तरह से न्यू कैंडिडेट्स फॉर्म फिल कर सकते हैं, जो भी आपको लाइक सो आप इस तरह से फॉर्म को फिल कर सकते हैं। और काफ़ी कैंडिडेट्स के और भी क्वेश्चन आ रहे थे कि मैम जो नॉन कर्नाटक कैंडिडेट्स हैं उन्हें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कहीं जाना तो नहीं होगा। सो फ्रेंड्स उन्हें कहीं नहीं जाना, जो नॉन कर्नाटक कैंडिडेट्स हैं उन्हें जैसे अभी ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिए लिंक प्रोवाइड हुआ है, ऐसी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, डॉक्यूमेंट अपलोड के लिए भी एक लिंक प्रोवाइड हो जाएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन अपलोडिंग डेट जो है वो ट्वेंटी दिसंबर से स्टार्ट है, ट्वेंटी थर्ड दिसंबर तक। अभी आपको सिर्फ रजिस्ट्रेशन हो रहे हैं, तो जब आपके रजिस्ट्रेशन हो जाएंगे ट्वेंटी दिसंबर से आपको एक लिंक प्रोवाइड हो जाएगा। जो नॉन कर्नाटक स्टूडेंट हैं, जिन्होंने अदर स्टेट के कैंडिडेट्स हैं, जिन्होंने प्राइवेट कॉलेज के लिए अप्लाई किया है या जो एनआरआई कैंडिडेट्स हैं, वो उस लिंक पे जाएंगे एंड वो अपने डॉक्यूमेंट्स वहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। लेकिन जो कर्नाटक के कैंडिडेट्स हैं उनको फिजिकली बेंगलोर जाके अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करवाने होंगे और अपलोड डेट सभी के लिए सेम है, ट्वेंटी दिसंबर से ट्वेंटी थर्ड दिसंबर तक। एंड और भी कमेंट्स आ रहे थे कि कन्नड़ लैंग्वेज टेस्ट जो है वो सभी कैंडिडेट्स को देना है। नहीं फ्रेंड्स, वो सभी कैंडिडेट्स को नहीं देना है। जो कैंडिडेट्स कर्नाटक के हैं, कर्नाटक स्टेट के हैं, उन्हीं कैंडिडेट्स को कन्नड़ लैंग्वेज टेस्ट देना है। और अदर किसी कैंडिडेट्स को लाइक जो प्राइवेट कॉलेज के लिए अप्लाई कर रहे हैं, एनआरआई कोटे के लिए, उन्हें नहीं देना है। और जो ये डेट है वो एटीन दिसंबर डेट है कन्नड़ लैंग्वेज टेस्ट की, इलेवन थर्टी टू ट्वेल्व थर्टी, ये भी आपको फिजिकली बैंगलोर जाके देना होगा। और जो भी आगे का प्रोसेस होगा आफ्टर रजिस्ट्रेशन, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद का जो प्रोसेस होगा, चॉइस फिलिंग वगैरह, वो अभी नोट कर्नाटक की वेबसाइट पर रिलीज़ नहीं किया गया है। अगर कोई भी नोटिफिकेशन आफ्टर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद का रिलीज़ किया जाएगा तो आपको EduACS की चैनल के वीडियो के थ्रू इन्फॉर्म किया जाएगा। एंड फ्रेंड्स और भी इन्फॉर्मेशन के लिए आप कर्नाटक की ऑफिशियल वेबसाइट W W W dot K E A dot K A R dot N I C dot in पर विजिट कर सकते हैं। एंड NEET UG 2021 से रिलेटेड और भी इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you friends for watching this video and all the very best for your NEET counselling activities.